सुप्रीम कोर्ट द्वारा प्रदेश के अलग से शिरोमणि गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के गठन के हक में दिए गए निर्णय के बाद हरियाणा सिख गुरुद्वारा मैनेजमेंट कमेटी और प्रदेश सरकार के संयुक्त तत्वाधान में 7 अक्टूबर को गुरुद्वारा श्री नाडा साहिब में अखंड पाठ का आयोजन करवाया जाएगा। 9 अक्टूबर को भोग लगेगा। इस अवसर पर हरियाणा सिख गुरुद्वारा प्रबंधन कमेटी और सिख संगत की ओर से मुख्यमंत्री मनोहर लाल को सम्मानित भी किया जाएगा। कमेटी के सदस्यों ने हरियाणा निवास में करनाल के सांसद संजय भाटिया की अध्यक्षता में हुई बैठक के बाद कहा कि अलग कमेटी के लिए मिली जीत के लिए सबसे पहले वे गुरु ग्रंथ साहब का शुक्रिया करेंगे। वे मुख्यमंत्री मनोहर लाल का भी आभार जताते हैं, जिन्होंने इस फैसले में जोरदार पैरवी करवाई। मुख्यमंत्री ने उम्मीद जताई कि सुप्रीम कोर्ट के निर्णय के बाद अब प्रदेश के सभी बावन गुरुद्वारा साहिब हरियाणा शिरोमणि गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी की देखरेख में समाज सेवा का कार्य करेंगे।